तो आज मछली पालन में जो है असीम संभावनाएँ हैं और बहुत सारे राज्य जो हैं आज मछली पालन में अच्छा कर रहे हैं, उसी में बिहार भी है। बिहार की बात करें तो इनलैंड वाटर में अभी चौथे स्थान पे पूरे भारत में बिहार आ गया है, लेकिन फिर भी जिस बिहार को पहुंचना चाहिए अभी उस स्तर तक नहीं पहुंचा है। कहने का मतलब कि जितना अभी डिमांड है उससे कहीं कम यहाँ की सप्लाई है। तो आज अगर मछली पालन खास करके बिहार जैसे राज्य में, चाहे दक्षिण बिहार की बात करें या उत्तर बिहार की बात करें, तो अगर लोग करें और जीविकोपार्जन का एक माध्यम बनाए Fish Farming को, तो एक बेहतर विकल्प उनके सामने जीविकोपार्जन के लिए हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो मछली पालन के ऊपर आधारित रहने वाली है और काफ़ी शानदार मॉडल जो है आपको मछली पालन का यहाँ अभी मिलने वाला है। वीडियो को अंत तक देखिएगा और एक युवा हैं या आप उनको युवा उद्यमी भी बोल सकते हैं जो मछली पालन का काम कर रहे हैं। और मछली पालन में जब हम बात करते हैं तो या तो आईएमसी की बात आती है या हमारे अंदर जो कैटफिश की बात करें तो सिर्फ पंगेसियस के बारे में हम सोचते हैं, लेकिन कैटफिश में जो है कुछ मछलियाँ हाई वैल्यू Fish हैं। जैसे बात करें तो देसी मांगूर हैं या सिंघी हैं, काफ़ी ऊंचे कीमत पे मार्केट में उसका रेट मिलता है। लेकिन कहीं ना कहीं जो है उसमें समस्या आती है कि बिहार जैसे राज्य में कोई हैचरी नहीं है, तो वो ऑब्वियस ही बात है कि किसी दूसरे राज्य से ही हम उसके सीड को मंगवाते हैं और ट्रांसपोर्टेशन के दौरान जो है काफ़ी मोर्टेलिटी हो जाती है। तो आप कैसे अपने यहाँ ही उसके बीज को तैयार करके एक अच्छा मुनाफा मछली पालन में कमा सकते हैं, तो आज इसी के ऊपर आधारित पूरी वीडियो रहने वाली। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी काफ़ी स्वागत है हमारे यहाँ।
सबसे पहले अपना पूरा परिचय और फार्म का पूरा एड्रेस हमारे व्यूअर्स को बताइए।
मेरा नाम करुण मिश्रा हुआ और ये जो है भूरी पश्चिम गांव है, पूर्णिया ज़िले में आता है।
ये जो गांव है भूरी पश्चिम है, जो कि पूर्णिया ज़िले में, बिहार के पूर्णिया ज़िले में पड़ता है।
बिहार के पूर्णिया ज़िले में है।
ए, सर, ये जो मछली पालन का आप काम कर रहे हैं, लगभग कितने दिनों से कर रहे हैं?
ये चार से पाँच साल से मैं ये सिंघी मछली पालन कर रहा हूँ, सिंघी और मांगुर। चार से पाँच सालों से मैं सिंघी और देसी मांगुर पर काम कर रहा हूँ।
मतलब बेसिकली जो आप काम कर रहे हैं कैटफिश के ऊपर ही आप काम कर रहे हैं।
हाँ, कैटफिश पर ही काम कर रहा हूँ।
और कैटफिश के बारे में अगर बात करते हैं तो बहुत सारे लोग जो है पालने से परहेज करते हैं। उन, उनके दिमाग में सीधे बात आता है तो पंगेसियस हो गया या रूपचंदा हो गया या तिलापिया हो गया, यही सब बस दो तीन मछलियाँ जो हैं लोगों के ध्यान में आता है। लेकिन अगर सिंघी वगैरह के पे अगर काम करें तो अच्छा फ़ायदा हो सकता है।
हाँ, सिंघी पे यदि काम करते हैं तो पंगासियस की तुलना में काफ़ी अच्छा फ़ायदा इसमें है।
बिल्कुल।
और लोग परहेज जो करते हैं सिंघी मछली और देसी मांगुर पर, सीड की उपलब्धता के कारण ही लोग करने से बचते हैं, क्योंकि सीड जो है बाहर से लोग लाते हैं, बंगाल से लाते हैं, किसी भी राज्य में बंगाल से, उड़ीसा से, इस इन जगहों से बीज आता है। लेकिन हम लोग जो यहाँ कर रहे हैं, बीज अपने यहाँ ही उत्पादन कर रहे हैं। एक छोटा सा हैचरी भी लगाए हैं जो लो कॉस्ट हैचरी है, छोटा से छोटा किसान भी ऐसा हैचरी लगा सकता है। ये
लमसम कितना खर्च उस पर बैठता होगा?
उसमें आप 2000 के अंदर भी वो कर सकते हैं।
हैचरी बना सकते हैं।
हाँ, हैचरी बना सकते हैं दो
क्या कितने कैपेसिटी का हो जाएगा, कितने सीड उससे निकल सकते हैं?
एक बार में आप उससे इक्कीस हज़ार तक बच्चा ले सकते हैं।
इक्कीस हज़ार सीड उस हैचरी से, मतलब दो तीन हज़ार रुपये जिसमें खर्च होगा, उससे एक इक्कीस हज़ार जो है सीड्स ले सकते हैं।
इक्कीस हज़ार बच्चा ले सकते हैं।
अभी हम इस पर भी बात करेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले सर ये बताइए कि जैसे अगर सिंघी मछली पालन लोग करें तो कैसा उसका मॉडल होना चाहिए, उसके बारे में आप थोड़ा विस्तार से बताइए।
यदि सिंघी या देसी मांगुर का पालन करना चाहते हैं कोई भी किसान, तो बीज पे निर्भर ना रहे, दूसरे हैचरी से निर्भर ना रहें, बीज अपने यहाँ उत्पादन करें। और आईएमसी का जो बीज होता है या रेहू कतला मृगल का जो बीज होता है, वो का उस तरह का इसमें हैचरी नहीं होता है कि पाँच लाख, सात लाख, दस लाख का हैचरी बैठाना होता है। ये सिंपल आप एक प्लास्टिक के बाल्टी में भी बीज उत्पादन कर सकते हैं।
सर जैसे अभी आपसे बात हो रही थी तो आप बताएं कि और काफ़ी अच्छा हमको वो मॉडल लगा, तो हम चाहते हैं कि हमारे दर्शकों को भी बताइए, जैसे आप बता रहे थे कि धान की खेती के साथ भी जो है आप सिंघी मछली का पालन कर सकते हैं, तो वो मॉडल जो अभी हमको बताया हमारे दर्शकों को बताइए।
सिंघी और देसी मांगुर जो है, यदि कोई किसान करना चाहते हैं तो तीन तीन मॉडल पे आप काम कर सकते हैं। एक मॉडल जो हुआ कि तालाब में सिर्फ सिंघी मछली या मांगुर मछली करें। दूसरा जो है कि उसमें धान के साथ भी आप जो पहले से धान की खेती कर रहे हैं परंपरागत तौर पे, धान के साथ आप मछली पालन कर सकते हैं। और तीसरा मॉडल जो है, आप उसमें आईएमसी के साथ भी बॉटम फीडर को हटा करके सिंघी और मांगुर उसके जगह पे दे सकते हैं। मृगल मिक्स फार्मिंग आप कर सकते हैं।
कहने का मतलब कि मिक्स फार्मिंग कर सकते हैं।
तीनों मॉडल पे आप काम कर सकते हैं।
तो सर जैसे मान लीजिए कि आप बताएं कि तीन मॉडल बताएं, तो उसको थोड़ा सा चीज़ों को एक्सप्लेन एक्सप्लेन करके बताइए कि जैसे धान की खेती में अगर धान की खेती के साथ अगर सिंघी या देसी मांगुर का कल्चर करें तो कैसे वो होगा?
धान की खेती में यदि आप सिंघी मछली का पालन करना चाहते हैं तो धान का जो रोपाई होता है वो थोड़ा दूर दूर से करें और एक पूरे खेत के बीच में एक नाला जैसा बना दें जो कि आठ फीट चौड़ा हो और लंबा जितना खेत आपका हो वो हो, और नाला की गहराई जो हो एक से सवा फीट या डेढ़ फीट तक हो। और ये धान की प्रजाति जो करें वो चार से लंबी प्रजाति हो और चार से पाँच महीने वो प्रजाति चार से पाँच महीने में वो हार्वेस्ट हो, इस तरह की प्रजाति करें तो उसमें सिंघी मछली काफ़ी सफलतापूर्वक किया जा सकता है। वो नाला देने का जो पर्पस होता है, नाला का मुख्य काम होता है कि जब फसल आपका पक के तैयार हो जाए तो उसमें आप ये क्या बोलते हैं कि वो नाले में जमा हो जाती है मछलियाँ, और जब तक कल्चर होता है तब तक पूरे खेत में मछलियाँ विचरण करती है।
हम्म।
और फिर जब खेत सूख गया तो वो जो नाले में चला जाएगा।
वो नाला में जमा हो जाएगी और आप बाकी जगहों का ये धान हार्वेस्टिंग कर लें।
जी। तो ये एक तो मॉडल हो गया। दूसरा, अगर सिर्फ जो है अगर सिंघी मछली का पालन या देसी मांगूर का करें तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सिर्फ सिंघी मछली का पालन यदि करना है तो 10 कट्ठे के खेत में जो 1300 स्क्वायर फीट लगभग का होता है, तो उसमें आप 30 से पचास हज़ार बच्चा डाल सकते हैं सिंघी, और उसमें मांगुर यदि करेंगे तो दस हज़ार लगभग डाल सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
क्योंकि मांगुर थोड़ी बड़ी मछली होती है, अढ़ाई सौ से तीन सौ ग्राम का ये मार्केटेबल साइज होता है, और सिंघी जो होता है अस्सी से सौ ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम तक की होती है, इसलिए मांगुर हम लोग कम डालते हैं सिंघी से।
हम्म। जी। तो सर जैसे अगर धान की खेती के साथ करें तो बहुत सारे जो प्राकृतिक जो फीड हैं वो तो मछलियों को मिलेंगे, लेकिन अगर मान लीजिए कि सिर्फ मछली पालन करें, सिंघी मछली का पालन करें, तो उनको उनका फीड मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए?
सिर्फ सिंघी यदि करते हैं आप तो उसका जो फीड दें तो उसमें आप स्टार्टिंग में 0.5 mm का दाना दें और उसके बाद 1 mm का दाना दें और हाई प्रोटीन फीड चलाएं, और उसमें आपको विटामिन सी और हम लोग जो देते हैं liver tonic Liv fifty two aqua, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म, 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 हिमालय का जो होता है।
हिमालय का जो होता है वो दोनों इस्तेमाल होता है, जिससे उसका इम्यूनिटी भी अच्छा रहता है, पाचन शक्ति भी बढ़ता है।
हम्म, पाचन शक्ति भी अच्छा रहता है।
विटामिन सी जो देते हैं इम्यूनिटी अच्छा रहता है, और ली फिफ्टी टू के कारण यदि ज़्यादा भी खा ले वो तो उससे हानि नहीं है, और, और ग्रोथ भी अच्छा होगा उससे, और ग्रोथ पर भी असर आएगा।
हम्म, जी। और हाँ, बोलिए, ग्रोथ जी, ग्रोथ अच्छा होगा। अब बात आती है सर जो तीसरे मॉडल के बारे में बताया कि मिक्स फार्मिंग करें, कि जैसे मछलियाँ जो हैं अलग-अलग स्तर पे रहती हैं, कुछ मछलियाँ ऊपर रहती हैं, कुछ मिडल में रहती हैं और कुछ बॉटम में रहती हैं, तो वैसे अगर कल्चर करें तो किसके साथ सिंघी का पालन करना चाहिए?
रेहू कतला, जैसे हम लोग करते हैं रेहू कतला और मृगल, अपर लेयर वाली और मिडल और बॉटम फीडर को बॉटम, तो बॉटम को आप स्किप कर दें और उसके जगह पे हाँ मृगल को छोड़ दें और सिंघी मांगुर उसके बदले में आप कर सकते हैं।
हम्म, बॉटम वाला मृगल को छोड़ दें करें, तो ऐसे करके अगर करें तो मछली पालन में एक अच्छा मुनाफा हो सकता है।
अच्छा मुनाफा हो सकता है। रेहू कतला और मृगल से ज़्यादा मुनाफा होगा और आपको फीड की भी आवश्यकता नहीं होगी उसके लिए।
अगर हम मोटा मोटी बात करें सर कि जैसे मान लीजिए कि एक एकड़ के एरिया में अगर मिक्स फार्मिंग करते हैं, जिसमें आपने बताया रोहू कतला के साथ जो है सिंघी मछली का या देसी मांगूर का कल्चर करें, तो लमसम कितना प्रॉफिट हो सकता है?
प्रॉफिट डिपेंड करता है कि देख रेख कैसा हो, देख रेख कैसा हो।
हम्म,
रेहू कतला जो है एक साल में आप साइज किस तरह का गिराते हैं, साइज 50 से 100 ग्राम की होनी चाहिए, और उसमें जो है इसका जो है हज़ार लाइन का आपको सिंघी गिराना है, और यदि वहीं हम टैंक कल्चर करते हैं या हाई डेंसिटी में करते हैं तो 2000 से 3000 लाइन का गिराना है।
हाँ, हम्म, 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 हम्म।
अब इस पे निर्भर करता है कि आपका रख रखाव किस तरह से है, आप किस तरह से मैनेजमेंट किए, वाटर क्वालिटी कैसा है, इस पर निर्भर करता है कि कितना मुनाफा होगा। और मुनाफा परंपरागत कृषि से कई गुना ज़्यादा होगा, ये तो निश्चित।
दोस्तों, खास करके जो है आज मछली पालन जो है वो अगर आप एक जो ट्रेडिशनल तरीके से करते थे वो और आज अगर वैज्ञानिक पद्धति से करते हैं तो दोनों में बहुत अंतर होता है। आप अगर दूसरे राज्यों को देखेंगे तो अब हम बिहार में जो है साल में एक कल्चर निकालते हैं, लेकिन अगर दूसरे बात दूसरे राज्य जैसे आंध्र और बंगाल की बात करें तो साल में तीन कल्चर निकालते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि उनका मैनेजमेंट कैसा रहता है। बहुत तरह की चीज़ें जो है वो अपने फार्मिंग में तैयार रखते हैं और ये सब चीज़ें जो हैं आपको जाननी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी, अच्छे तरीके से कर लेंगे तो आज मछली पालन में एक अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। सर, अभी जैसे आपके पास एक अच्छा अनुभव है तो और हर आदमी के पास उतना जानकारी नहीं जितना आपके पास है, तो मान लीजिए कि जैसे जो भाई हमारे किसान भाई पूरे भारत से आपको देख रहे हैं, बहुत सारे तो ऐसे हमारे किसान भाई जो प्रवासी भारतीय हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ में भी रहते हैं, तो अगर वो मछली पालन करना चाहें, अगर सिंघी का पालन करना चाहें, तो एक काफ़ी अच्छी बात आपने बताई कि आप अपने यहाँ सीड को तैयार करें और कल्चर करें, जिससे मोर्टेलिटी से भी बचा जा सकता है, काफ़ी नुकसान जो होता है उससे भी बचा जा सकता है।
और बीज बीज
तो, तो इसके बारे में बताइए सर कि कैसे उन लोगों तक कैसे जानकारी पहुंचेगी?
हमारे यहाँ जो होता है बीज उत्पादन का जो होता है प्रशिक्षण होता है सिंघी और मांगुर का, किस तरह से बीज उत्पादन हो, लो कॉस्ट में हो। यदि आप हाईटेक करना चाहते हैं तो उसके बारे में भी बताया जाता है और हमारे यहाँ मॉडल लगा हुआ भी है, आप लोग कवर कर सकते हैं उसको। और इसमें एक छोटा से छोटा किसान भी अपने यहाँ बीज बहुत आसानी से तैयार कर सकता है। और
कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए कि किन्हीं भाई को अगर जानकारी चाहिए तो वो आपके फार्म पे आकर चीज़ों को अच्छे तरीके से देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
हाँ और और हम लोग हर महीने जो है तीन दिनों का प्रशिक्षण भी रखते हैं, जिसमें फार्म पर ही रहना और खाना रहता है।
अच्छा।
और यहाँ आकर आप शुरू से लेके लास्ट तक, जब तक मछली खाना स्टार्ट ना कर दे उसका बच्चा स्पॉन जो होता है, तब तक के बारे में आप लोग को बताइए, किसानों को बताया जाता है जो यहाँ प्रशिक्षण लेने आते हैं, सब कुछ लाइव प्रैक्टिकल बताया जाएगा।
सब कुछ लाइव ट्रेनिंग मिलेगा,
और बीज पर उपलब्धता जो हैचरी पर उपलब्धता ये होती है, निर्भर रहते हैं किसान, वो ख़त्म हो जाएगा।
खत्म हो जाएगा।
हम्म।
तो इससे जो है अगर इस तरह से अगर जो मॉडल आपने बताया वो, और अगर इस तरह से मैनेजमेंट अगर किसान अपने फार्म पे कर लें तो मछली पालन में एक अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। साथ ही जो निर्भरता रहती है हमारे किसी दूसरे के ऊपर वो भी खत्म हो जाएगी,
वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। आप अपने लिए भी बीज उत्पादन कर सकते हैं और यदि लाख दो लाख बच्चा बेचना चाहें अगल बगल के किसानों को, वो भी आप बेच सकते हैं, तैयार करके बेच सकते हैं।
तैयार करके बेच सकते हैं। और सर अगर सिंघी या देसी मांगुर की बात करें तो इसका सीड भी जो है दो से तीन रुपए तक बिकता है। तो अगर मान लीजिए सीड का भी अगर कारोबार करें तो अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है।
दो से तीन निश्चित रूप से सीड का कारोबार में भी आप अच्छा मुनाफा कर सकते हैं।
और देख आप बिल्कुल एक बार देख सकते हैं दोस्तों, मैं चाहूँगा कि इधर आप दिखाइए, सब कुछ यहाँ जो है लाइव करके दिखता है। और इधर ये सर जो फवारा चल रहा है इसके बारे में थोड़ा सा दिखाइए, आपको नज़दीक से मैं दिखाना चाहूँगा। ये जो फवारा चल रहा है ये क्या है सर?
यही मेरा ये है हैचरी, लो कॉस्ट हैचरी, जो जिसके बारे में बोले थे कि दो से तीन हज़ार रुपये का खर्च में ये हैचरी आप बैठा सकते हैं। उसी में बीज उत्पादन हो रहा है हमारे यहाँ,
अच्छा, इसमें मतलब जो सीड का जो है प्रोडक्शन हो रहा है।
प्रोडक्शन हो रहा है। ये हम लोग एक लोहे का केज बनाते हैं और उसमें मेल फीमेल को इंजेक्शन लगा के उसमें डालते हैं और वो सुबह तक अंडा छोड़ देती है।
हाँ हाँ। अच्छा, तो इस तरह से जो है और काफ़ी कम खर्चे में जो है आपने जुगाड़ से ये सब बनाया है।
सारा सारा कुछ इसमें जुगाड़ वाला ही है और एक छोटा से छोटा किसान भी ये मॉडल अपने यहाँ बना सकता है।
जी, बना सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए और इतनी बेहतरीन जानकारी देने के लिए।
आपका भी काफ़ी धन्यवाद हमारे यहाँ आने के लिए।
दोस्तों ये हैं करुण मिश्रा सर और पूर्णिया में जो है मछली पालन कर रहे हैं, खास करके जो कैटफिश में हाई वैल्यू Fish होता है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। आपकी सहूलियत के लिए मैंने सर का नंबर दे दिया है। अगर इस तरह के ब्रीडिंग सेटअप को आप अपने फार्म में लगाना चाहते हैं या इस तरह के ब्रीडिंग सेटअप से संबंधित कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो आप सीधे कॉल करके सर से बेहतर जानकारी और ले सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.